हेलो एवरीवन, हम CLASS 7 MATHS CHAPTER 6 कर रहे थे जिसका नेम था the triangle and its properties, और ये स्ट्रिक्टली हम NEW BOOK के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। देखिए इसकी EX.6.5 कंप्लीट करना हमने स्टार्ट किया था, जिसकी प्रीवियस वीडियो में क्वेश्चन 1 हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन 2 में लिखा हुआ है ABC is a triangle right angled at C. तो इससे हमें पता चलता है कि एबीसी एक ट्राइंगल है और उस ट्राइंगल में राइट एंगल जो है वो सी पर है। Clear. If A B equals to 25 centimetre करें, ए बी जो लेंथ है वो 25 है और ए सी जो लेंथ है वो 7 सेंटीमीटर की है, तो बी सी की लेंथ फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन से साफ हो रहा है कि एक ये राइट एंगल ट्राइंगल है, क्योंकि इस ट्राइंगल में एक राइट एंगल भी है। तो हम सॉल्यूशन लिखते हैं और सबसे पहले एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लेते हैं, तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा। अब राइट एंगल हमारा है सी पर, इन्होंने ऑलरेडी बोल करके रखा है कि राइट एंगल एट सी। तो आप जानते हैं कि अगर इस डायग्राम को देखेंगे तो राइट एंगल ये है हमारा, clear, this is the right angle, और इसको हम ऑलरेडी दे देते हैं पॉइंट सी, क्लियर। और बाकी के जो बचे हुए हैं एक को ए दे दो और एक को बी दे दो, क्लियर। तो हमारा ए बी और सी एक ट्राइंगल बनके तैयार हो चुका है। अब हमारे लिए इन्होंने बोल के रखा है, गिवन है क्या कि ए बी की जो लेंथ है वो है 25 सेंटीमीटर। तो ए बी कहाँ पर है हमारा, ये रहा मेरा ए से लेकर के बी तक, तो मैं यहाँ पे क्या दे देता हूँ, इसकी लेंथ है 25, तो 25 सेंटीमीटर लिख दिया। इसके बाद ये कह रहे हैं हमसे कि ए सी की जो लेंथ है वो 7 सेंटीमीटर है, तो ए सी कहाँ पर है हमारा, ये है ए और ये है सी, ए से लेकर के सी तक, ये है हमारी ट्वेंटी, अ, सॉरी 7 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे ए सी की लेंथ मैं 7 सेंटीमीटर लिख देता हूँ। फिर इधर पे इन्होंने क्या बोला हमसे कि फाइंड बी सी, बी सी की लेंथ फाइंड करनी है, तो बी सी कहाँ पर है, ये बी से लेकर के सी तक ही है, तो मुझे ये वैल्यू, ये वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसको, अ, देखिए हम दो तरीके से देख सकते हैं कि अभी इस क्वेश्चन में पाइथागोरस थ्योरम का यूज करना है, और ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में कि जो 90 डिग्री के सामने वाली साइड रहती है ये क्या होती है हमारी हाइपोटेनियस, तो ये हमारी एच हो जाएगी हाइपोटेनियस, क्लियर। ये जो रहती है ये 7 वाली, ये हमारी हो जाएगी परपेंडिकुलर, तो इसको मैं पी से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। और जो नीचे वाली जो साइड है ये होती है हमारी बेस, क्लियर, तो इसको मैं बी से रिप्रेजेंट करता हूँ, बी मीन्स बेस, क्लियर। ये वाला बी तो वर्टेक्स वाला है, लेकिन ये वाला जो बी बंद मैंने बनाया है ये बेस वाला है, क्लियर। तो यहाँ से हमें क्या है, अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम हम लिख सकते हैं, अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस पाइथागोरस थ्योरम हम क्या लिखेंगे, क्या होती है Pythagoras theorem? H square equals to P square plus B square, hypotenuse का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो यहाँ से अगर हम देखें तो h की वैल्यू तो हमारी 25 है, तो h की जगह आप क्या डाल देंगे 25, और उसका स्क्वायर भी है तो उसकी जगह मैं क्या लगा दूंगा, स्क्वायर लगा दूंगा। फिर इसके बाद p देखोगे तो परपेंडिकुलर है, मीन्स 7 का स्क्वायर हो जाएगा ये, तो इस p की जगह मैं क्या लिख दूंगा, 7 का स्क्वायर, क्योंकि p की वैल्यू मेरी 7 है। और b, b जो है वो मुझे निकालना है, क्योंकि b अगर देखा जाए तो BC है ना ये, क्लियर। तो मैं यहाँ पे b अकेला लिख देता हूँ अभी, क्लियर। और अगर आप चाहें तो BC भी लिख सकते हो, क्लियर। तो b का स्क्वायर ही लिख देता हूं मैं अभी। अब हमें निकालना है, इसको हमें सॉल्व करना है। हमें सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले 25 का स्क्वायर निकालना पड़ेगा। आप 25 का स्क्वायर देखिए साइड में मैं करके बताता हूँ। 25 का स्क्वायर मतलब होता है 25 मल्टीप्लाई बाय 25। जब आप 25 और 25 को मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए मैं करके भी बताता हूँ आपके लिए, 625 आएगा, 5 5 जा 25, 5 2 जा 10, प्लस 2 12, 2 5 जा 10, तो 1 इधर कैरी आएगी और 0 नीचे, 2 2 जा 4 प्लस 1 5। ये आप खुद से मल्टीप्लाई करके देखेंगे, मल्टीप्लाई इजीली आप कर सकते हैं। तो ये आ जाएगा बच्चों हमारा क्या, 625। 7 का स्क्वायर मतलब होता है 7 इंटू 7, तो 7 7 जा 49, और b का स्क्वायर हम एज इट इज लिखा रहने देंगे, हम कुछ चेंजेस नहीं करेंगे। 625 भी एज इट इज, मुझे तो ये b की वैल्यू चाहिए ना, तो इस वजह से ये 49 जो प्लस में इस साइड इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, इक्वल्स टू के दूसरी साइड जाएगा तो ये माइनस फोर्टी नाइन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ ये प्लस फोर्टी नाइन था, दूसरी साइड जाएगा तो माइनस फोर्टी नाइन। और यहाँ पे मेरा प्लस बी स्क्वायर बचा रहेगा, तो प्लस लिखने की जरूरत नहीं रहती, सिर्फ आप बी स्क्वायर लिख सकते हो। अब माइनस कर लो 625 को 49 से, तो हम करते हैं 625 माइनस 49, तो माइनस करेंगे जब तो 5 का बन जाएगा मेरा 15, 2 का बन जाएगा मेरा 1, 15 में से 9 माइनस करेंगे तो आ जाएगा मेरा, अ, 6, क्लियर। अब 1 में से 4 नहीं जाएगा तो 1 का बन जाएगा 11, 6 का बन जाएगा 5, और, अ, 11 में से 4 माइनस करेंगे 7 आ जाएगा, ओके, और ये हो जाएगा मेरा 5। 576 आ रहा है मेरा 625 और 49 को माइनस करके, तो ये मैं लिख देता हूँ 576 is equals to B square, clear. इसको मैं थोड़ा सा दूसरे तरीके से भी लिख सकता हूँ कि b square equals to 576, मतलब बी स्क्वायर मैंने इस साइड लिख दिया और 576 दूसरी साइड, उससे कोई चेंजेस नहीं होते। अब देखिए मुझे क्योंकि बी की वैल्यू चाहिए तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, मेरे पास इस बी स्क्वायर की वैल्यू आई है लेकिन मेरे पास बी की वैल्यू नहीं आई है ना। तो आप एक बात याद रखेंगे, जब भी यहाँ से स्क्वायर हटता है तो यहाँ पे क्या लग जाता है, दूसरी साइड जाकर के अंडर रूट लग जाता है। क्या लग जाता है, देखो ध्यान से, जब भी मैंने बी स्क्वायर, ये स्क्वायर 2 वाला पार्ट, इसको स्क्वायर बोलते हैं, ये मैंने ये हटाई पावर तो यहाँ पे क्या लग जाएगा? अंडर रूट 576 अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे वो भी आपको ध्यान से सुनना है। देखिए ध्यान से, इसको सॉल्व करने की थोड़ी सी अलग तरीका है। आपको पहले प्राइम फैक्टराइज करना पड़ेगा 576 को। क्लियर? क्या करना पड़ेगा देखिए, फाइव ये आप रफ वर्क में भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रफ वर्क में करके दिखाता हूँ। 576 ठीक है? तो ये जाएगा मेरा टू से टू टू जा फोर, वन बचेगा टू एट जा सिक्सटीन, फिर बचेगा वन, टू एट जा सिक्सटीन। आई होप आप पे ये प्राइम फैक्टराइजेशन इजीली बनती होगी। क्लियर? इसके बाद हम क्या करेंगे, फिर से इसको हम करेंगे तो टू से करेंगे, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट। फिर से टू से करेंगे, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर। फिर से हम टू से करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व। फिर से करेंगे टू से टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन। ठीक है, इस तरीके से आपको टू नाइन जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री वन जा थ्री। तो इस तरीके से देखेंगे अगर हम तो ये हमारे प्राइम फैक्टराइजेशन हमने कर दी। अब आपको क्या करना है, दो दो के पेयर बनाने हैं। जैसे कि अब ध्यान से देखिए, एक और स्टेप में आगे बढ़ाता हूँ आपके लिए। बी इज इक्वल टू, ये जो 576 था इसको मैंने यहाँ पे प्राइम फैक्टराइज किया। क्लियर? तो इस 576 की जगह मैं क्या कर सकता हूँ, ये सारी वैल्यू लिख सकता हूँ। क्लियर? क्या लिखूंगा मैं, कितने टाइम्स टू है, one two three four five six, six two है, तो यहाँ पे आपको ऐसे लिख देना है one two three four five six. Clear? उसके बाद देखें हम तो दो थ्री भी हैं, तो टू टाइम्स थ्री भी you have to write. Clear? इसके बाद आपको क्या करना है, ध्यान से सुनिए, इनके पेयर्स बना लेने हैं। ये मतलब अंडर रूट अब मेरा क्या हो जाएगा, हट जाएगा। कैसे हटेगा वो देखिए, ये पेयर बनाने, टू का एक पेयर बन गया, फिर ये टू का एक पेयर बन गया, फिर ये टू का एक पेयर बन गया और फिर ये एक थ्री का पेयर बन गया। तो अब इनके दो पेयर्स में से एक टू मेरा क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा। क्लियर? अंडर रूट हट जाएगा। ये वाले दो पेयर में से मेरा क्या होगा, एक टू बाहर आ जाएगा, फिर ये वाले दो टू में से एक टू मेरा बाहर आ जाएगा। क्लियर? और ये वाले थ्री, दो थ्री में से एक थ्री मेरा क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा अंडर रूट के। इसको अंडर रूट वाला साइन कहते हैं हम। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ रहा है मेरा, ट्वेंटी फोर। तो बी की वैल्यू मेरी कितनी आ गई, ट्वेंटी फोर आ गई। और बी अगर हम अपने डायग्राम में देखें तो ये वाला जो रेड कलर से मैंने बी बनाया है ये किसके इक्वल है, बी सी के इक्वल है। क्लियर? क्योंकि ट्राइंगल के लिए ये बेस है, लेकिन अगर हम साइड देखेंगे तो ये बी सी साइड है और बी सी ही तो हमें फाइंड करनी थी क्वेश्चन में। ठीक है, अगर आप देखेंगे तो इन्होंने क्या बोला था, फाइंड बी सी, तो हमने बी ही हमारा बी सी के इक्वल है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, देखिए डायरेक्ट हम आंसर लिखते हैं। अब आंसर Answer B C is equals to twenty four centimetre. तो यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा पड़ेगा सबसे पहले क्या कि ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है। राइट एंगल ट्राइंगल है तो पाइथागोरस थ्योरम डेफिनेटली लगेगी। डेफिनेटली लगने के बाद क्या होगा, पाइथागोरस जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको अंडर रूट भी फाइंड करना होगा और जैसे ही आप अंडर रूट फाइंड कर लेंगे आपकी वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है? तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। इसके बाद देखेंगे question number three next video में। सारी एक्सरसाइज हम कवर आउट करेंगे, सारे चैप्टर हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। सारी वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, प्लेलिस्ट बनी हुई है हर चैप्टर की, उस प्लेलिस्ट की लिंक पर क्लिक करेंगे, पूरा चैप्टर एक साथ ओपन होगा, आप कंप्लीट चैप्टर एक साथ कवर आउट कर सकते हैं। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, बाय।